चेंज इन प्रोफिर शेंग रेशो में हम पहले ये वाला शोट डाल चुके हैं बहुत से बच्चों को कमेंट आया कि आपने इसको solve कैसी किया है आप देखो जब भी हम fraction में solve करते हैं तो दोनों का denominator जो नीचे वाले number होते हैं वो दोनों सेम होने चाहिए तब ही आप add या minus कर सकते हो अब सब के नीचे में क्या है 12 और 15 है तो हम क्या करेंगे जो नीचे वाले number है denominator है उनका आप LCM ले लोगे 12 और 15 का जब आप LCM लोगे तो वो क्या आएगा 60 आएगा तो हमें दोनों number को क्या बनाना है 60 बनाना है जब 12 को 60 बनाएंगे तो 12 को 60 कैसे बनाएंगे हमको क्या करना पड़ेगा 5 से multiply करने पड़ेगा जो नीचे multiply करोगे वही सेम उपर multiply होगा अब 15 को अब multi 60 बनाओगे तो क्या multiply पड़ना पड़ेगा 15, 4, 60 होता है, तो सेम उपर भी क्या करना पड़ेगा, 4 से मल्टिप्लाइ करना पड़ेगा, तो नीचे दोनों का क्या हो गया, 60 हो गया, अब 7, 5 तो 35 और 8, 4, 32, तो इसका क्या आ गया, 3 by 60 आ गया, अब ऐसे ही हम ये B और C का भी सेम ऐसे ही सॉल कर लेंगे, 60 का दोनों का सेम करके solutions.